Most welcome students in Smart Globe, myself Shobha Singh और इंग्लिश टीचर। डियर स्टूडेंट्स, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं Moments का सेकंड चैप्टर। तो चैप्टर टाइट चैप्टर का टाइटल है The Adventures of Toto. ठीक है, ये स्टोरी जो है एक दादाजी के कहानी है, उसकी हम स्टडी करने जा रहे हैं। इसके राइटर हैं रस्किन बॉन्ड। रस्किन बॉन्ड ने ये स्टोरी लिखी है। ये स्टोरी रस्किन के दादाजी के ऊपर एक स्टोरी है। ये रस्किन के दादाजी को जो है घर में रहने की जगह उन्हें लगता था मैं जो है ज़ू में रहूँ, मैं जानवरों के साथ रहूँ। तो वो अपने घर में जो है बहुत सारे जानवरों के साथ रहते थे, जिसमें उनके टॉर्टोइस था, डंकी था, स्क्विरल था, रैबिट था, डॉग था। तो ऐसे बहुत सारे जो एनिमल्स उन्होंने अपने साथ रख रखे थे। और जो जो ग्रैंड ग्रैनी थी हमारी ग्रैंड मदर, उनको जो है रस्किन की ग्रैंड मदर, उनको पसंद नहीं था दादाजी की ये लिविंग स्टाइल, सो वो बहुत नाराज़ होती थी। वन डे दादाजी गोइंग समवेयर, दादाजी के जा रहे थे तो उन्हें रास्ते में एक तांगा वाला दिखा। जब दादाजी कहीं जा रहे थे तो उनको सामने एक तांगा वाला दिखा। उस तांगे वाले के पास एक छोटू सा क्यूटी सा बहुत प्यारा सा मंकी था। जैसा कि बच्चों आपको पता है कि दादाजी को एनिमल से बहुत प्यार था, तो उन्हें जो है वो मंकी इस तांगे वाले के पास अच्छा नहीं लगा। उन्हें लगा कि ये मंकी तो मेरे पास होना चाहिए था, ये प्यारा सा मंकी जो है वो मेरे पास होना चाहिए था, ये इस तांगे वाले के पास कैसे है। तो उन्होंने कहा कि तांगे वाले को कि ये मंकी तो मुझे दे दो। तो पैसे के रेट के ऊपर डिसाइड करते करते ऐसा हुआ कि फाइव रुपीज़ में तांगे वाला तैयार हो गया इस मंकी को बेचने के लिए। तो वो उस मंकी को फाइव रुपीज़ में लेकर आ गए। इस मंकी की डील जो है फाइव रुपीज़ में डन हो गई। ठीक है, उसके बाद जो है आ, ये मंकी को जब उन्होंने और ध्यान से देखा तो मंकी बड़ा ही प्यारा लग रहा था। इसकी बहुत ब्राइट शाइन वाली आँखें थीं, आईज जो थी बहुत ब्राइट थी, टीथ जो थे प्यारे प्यारे टीथ जो एकदम पर्ल की तरह वाइट टीथ थे। और जब ये हंसता था तो इसके जब मुंह खुलता था बहुत ही प्यारा फेस लगता था, बिल्कुल वाइट शाइन करते थे इसके टीथ जो थे, एकदम वाइट शाइनिंग वाले टीथ थे। और उसके बाद इसके जो हैंड थे ड्राई हैंड थे, इसके कारण ये था कि उसको बहुत ज़्यादा शाइनिंग वाली उसमें रहना पड़ता था, डे में, सनी डे में रहना पड़ता था, धूप में रहना पड़ता था, तो इसके हैंड जो थे बहुत ड्राई थे। और इसकी एक जो लंबी सी जो पूंछ थी, ये जो लॉन्ग इसकी जो टेल थी, ये इसके थर्ड हैंड का काम करती थी। जो चीज़ ये अपने हाथ से पकड़ने में आ, मुश्किल महसूस करता था तो वो उस जगह पे अपनी पूंछ को यूज़ करता था। अब पता है आपको इसका नाम क्या है? इस मंकी का नाम है टोटो। क्या नाम है इस मंकी का? टोटो। टोटो the great. बहुत ही शैतान भी था। जब ये हंसता था तो समझ में आता था कि ये बहुत ही शैतान सा, क्यूटी सा मंकी है। और इसी वजह से जो है दादाजी इससे, दादाजी को इससे बहुत प्यार हो गया था और इसे बहुत पसंद करने लगे थे। ये मिसचीवस से शैतानों से मंकी की हरकतें भी बड़ी प्यारी थी। ये पेड़ पे उल्टा भी लटक पाता था। किसके सहारे? अपनी इस लंबी सी पूंछ के सहारे, लॉन्ग टेल जो है इसके सहारे वो उल्टा उस पर लटक लेता था। तो ये जो टोटो था ना, दादाजी ने इसको ले तो लिया। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी दादाजी की कि दादी को कैसे बताएँ, ग्रैंडमा को कैसे बताएँ। सो, अब उन उन्हें लगा कि अब कैसे छुपाएँ इस बात को, तो उन्हें लगा ले तो लेते हैं, अब देखा जाएगा जब दादी का मूड बहुत अच्छा होगा, गुड मूड, तब दादाजी ने सोचा कि वेट करता हूँ हैप्पी और गुड मूड के लिए, कि जब दादी जो है बहुत खुश होंगी और हैप्पी मूड में होगी, गुड मूड में होंगी, तब मैं उनसे इस मंकी के बारे में बताऊंगा। क्योंकि दादी को ना बिल्कुल भी पसंद नहीं थे ये एनिमल्स, और इसलिए वो हमेशा दादाजी पे गुस्सा भी होती रहती थी। अब दादाजी को इसको रखने की बड़ी समस्या पैदा हो गई, तो उन्होंने दिमाग में लगाया कि क्यों ना मैं बॉन्ड जो है, रस्किन बॉन्ड जो है, उसकी अपने पोते की अलमारी में इसको छुपा दूं। तो उन्होंने उसको जो है, उस मंकी को, टोटो को जो है अलमारी में बांध दिया और अलमारी में उसको कर दिया अंदर। दादाजी को और बॉन्ड को जब बाहर जाना था तो उन्होंने मंकी को जो है अलमारी में अंदर बांध दिया और वो दोनों बाहर चले गए। जब वो लौट कर आते हैं तो उन्होंने क्या देखा कि जो टोटो है, टोटो ने जो है अलमारी को खोल दिया, उसका गेट, अपनी रस्सी जो है वो उसने जो है तोड़ दी, रस्सी उसने तोड़ दी और सामान वहाँ बिखरा पड़ा था। उसके बॉन्ड की पैंट, उसके टी शर्ट जो है वो बाहर पड़ी हुई थी, कुछ उसने पेपर्स रखे थे वो बिखरे हुए थे, बहुत सारा सामान बिखरा हुआ था। और उन्होंने जो घर की दीवारों पे वॉलपेपर लगवा रखा था उसे भी फाड़ दिया और ईंटें भी दिखाई देने लगी। और बॉन्ड को तो बहुत ही गुस्सा आया, वो बहुत दुखी हो गया। बट दादाजी मुस्कुरा उठे, उन्हें बड़ा अच्छा लगा कि कितना इंटेलिजेंट है ये टोटो हमारा, देखो उसने अपने को खुद किस तरह से आज़ाद कर लिया। अगर रस्सी थोड़ा और हम लेट हो जाते तो वो इन कपड़ों की ही रस्सी बना के अपने को फरार कर लेता।
बॉन्ड तो बहुत टेंशन में था, बहुत दुखी था, उसे लगा अब दादी माँ से कौन बचाएगा, ग्रैनी तो बस अब पीटने ही लगेंगी मुझे। दादाजी कभी कभी कैसी बातें करते हैं, अगर ये होशियार है ही, उसे भागना ही है मंकी को, तो उसे कपड़े की डोरी बना के भागने की क्या ज़रूरत, वो तो वैसे ही भाग जाएगा। बड़े बुद्धू हैं दादाजी भी। अच्छा, अब क्या हुआ कि अगले ही दिन उनको जो है दादाजी को जो है सहारनपुर अपनी पेंशन लेने के लिए जाना था। सो वो बाई ट्रेन सहारनपुर जा रहे थे और उनका शौक़ तो आपको पता ही है कि ख़त्म ही नहीं हो रहा था और उन्हें उनका जो टोटो जिन पे दिल आ गया था, प्यारा सा टोटो, क्यूटी सा टोटो, उसको लेके वो सहारनपुर की ओर ट्रेन से रवाना हो गए। दादाजी सहारनपुर की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने जो है मंकी को उस बैग में रख लिया ताकि लोग उसको देखें ना देख पाएँ और वो टीटी से भी नज़र बचा सकें। सो उन्होंने जब उसको ले लिया और ट्रेन में जब जाने लगे तो जब बैग जब वो लेके जा रहे थे जिसके अंदर उन्होंने मंकी को रख लिया था तो वो बार बार हिल रहा था, कभी हिलता था, कभी ढक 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 आवाज़ें आने लगती थी। तो लोग उसको बड़े आश्चर्य से देख रहे थे, सोच रहे थे आखिर इसमें वो क्या है, क्यों ये बैग इतना हिल रहा है, क्या लेके जा रहा है ये ओल्ड मैन। जो इस तरह से जब हिल रहा था तो बाकी पैसेंजर घबरा गए बहुत ज़्यादा कि आखिर ये क्या है, क्या इसमें लेके जा रहा है ये। तो ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, बस इतना ही। बट आगे बस दादाजी जब सहारनपुर स्टेशन पहुंच गए तो उन्होंने जब अपने स्टेशन मास्टर के पास पहुंचे और अपना टिकट चेक कराने के लिए दिया, तभी टोटो जो है अपना मुंह निकाल लेता है बैग में से और स्टेशन मास्टर को देख के हंसता है, बोलता है ही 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 ही। अब होता क्या है, वो देख के स्टेशन मास्टर तो घबरा गया, बुरी तरह से घबरा गया कि ये क्या। फिर वो नाराज़ होते हुए बोला, इस कुत्ते की भी टिकट लगेगी, पे फॉर डॉग, कुत्ते के लिए पे करो, उसके टिकट के लिए पे करो। तब दादाजी को गुस्सा आ गया, बोले no it's not a dog, it's a monkey, ये मंकी है, कुत्ता नहीं है ये। इतना सुनते स्टेशन मास्टर बोला no it's no it's a dog, ये कुत्ता ही है, pay two rupees for it's. दादाजी फिर बोले नो डॉग it's monkey, ये मंकी है। दोनों में बहस हो जाती है। फिर दादाजी को आ जाता है बहुत तेज़ गुस्सा और दादाजी नाराज़ हो गए बहुत तेज़ और उन्होंने इस टॉर्टोइस को भी अपनी पॉकेट से निकाला, बोले क्या इसकी भी टिकट लगेगी। स्टेशन मास्टर ने इसको ध्यान से देखा, बहुत केयरफुली देखा, बोला no it's not a dog, ये कुत्ता नहीं है। फाइनली फिर शाम को जो है दादा ने बता दिया कि ये टोटो है। तो दादी भी बोली कि ठीक है ओके। बाद में टोटो को जो है नाना के साथ जो एक गधी थी, दादाजी ने गधी भी अपने पास पाल रखी थी, उस गधी के साथ टोटो और नाना को रहने दिया। माने टोटो और नाना की जोड़ी बना दी कि दोनों साथ में रहेंगे। बट टोटो बहुत ही शैतान और बदमाश टाइप का था, वो उसकी उससे कभी बनी ही नहीं। उन दोनों में अक्सर झगड़ा होता था। टोटो बहुत ही ज़रूरत से ज़्यादा शैतान था। वो क्या करता, उसको नाना को जो है हमेशा छेड़ता रहता था, कभी उसके कान पकड़ के खूब खींचातानी कर देता था, ट्रुम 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 करता था, और कभी जो है उसको धक्का देता था, उसकी पीठ पे चढ़ जाता था। तो इस तरह से वो उसको बहुत तंग करता था। कभी नाना को काट लेता था तो नाना बहुत ज़्यादा उससे परेशान था। सर्दियों का टाइम था, टोटो जब नहाता था तो वो गर्म पानी से नहाता था, क्योंकि दादी हमेशा टोटो के लिए गर्म पानी किया करती थी। टोटो बहुत होशियार था इस मामले में। वो गर्म पानी को हमेशा नहाने से पहले चेक करता था। सबसे वो पहले वो क्या करता था, अपनी एक फिंगर जो है वो पानी में डाल के चेक करता था। वो अपनी एक फिंगर लेता था, उस एक फिंगर को पानी में डाल के चेक करता था। सो वन फिंगर पहले वो पानी में पुट करेगा, उसके बाद जो है फिर वो क्या करता था, अपना जो है ये पैर उसमें, पहला पैर उसमें डाल के देखेगा, है ना। फिर अदर लेग जो है, पहले फर्स्ट लेग उसमें डालेगा वो, उसके बाद जब उसे थोड़ा ठीक लगता था तो वो दूसरा पैर भी उसमें डाल देता था। सो then other leg भी उसमें वो डाल देता था, चेक करने के लिए कि पानी कहीं बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं है। जब उसे ठीक लगने लगता था कि पानी तो सही है, तो वो अपनी बॉडी को जो है पूरी बॉडी पूरी उसमें पानी में कर देता, फुल बॉडी जो है वाटर में कर देता था। Then उसके बाद अपनी गर्दन लेकिन बाहर रखता था वो, अपनी केवल गर्दन तक शरीर जो है वो बाहर रखता था, पानी में जो है मस्ती करता था वो। उसको लगता था कि भाई मेरे नहाने लायक बिल्कुल सही वाटर है, ल्यूक वार्म वाटर है, तो वो खेलता था। ये सब चीज़ें उसने देख किससे सीखी, किससे, किसको देखा उसने? ये सब उसने जो है बॉन्ड को देखकर सीखा था। बॉन्ड जब नहाता था वो भी इसी तरह से पानी को चेक करता था। तो जब टोटो नहा रहा होता है, फिर धीरे धीरे पानी ठंडा हो जाता है, तब क्या करता है टोटो पानी से निकल कर और सीधे कहाँ भागता है, सीधे टोटो किचन की तरफ भागता है और जो आग जल रही होती है वहाँ पे जाके खड़ा हो जाता है, ताकि उसकी बॉडी पूरी सूख जाए और उसे ठंड भी ना लगे। ऐसे ही एक दिन टोटो भागते हुए जब आया तो उसने देखा कि एक बर्तन चढ़ा हुआ है और उसमें उसमें उंगली डाल के उसने देखी, तो जब उंगली उसने डाली उसके अंदर तो पानी तो ठीक था, माने परफेक्ट था, कोई गर्म नहीं था, बिल्कुल एकदम जैसा होना चाहिए था। उसका टेम्परेचर जो था, टेम्परेचर बिल्कुल गुड था।
तो उसको लगा कि क्यों ना मैं थोड़ा सा इसके अंदर बैठ जाता हूँ, बहुत गुनगुना सा लग रहा है। तो टोटो जो है वो उसके अंदर बैठ जाता है। और वो जो है, क्योंकि परफेक्ट और टेम्परेचर उसका गुड था पानी का, सो वो आराम से उसके अंदर बैठ जाता है पानी में। लेकिन आग तो नीचे जल रही थी। आग लगी, आग नीचे जल रही थी तो पानी धीरे धीरे गर्म होने लगा। अब हो क्या रहा था कि टोटो को जो है गर्म लग रहा था नीचे तो वह ऊपर हो जाता, फिर नीचे हो जाता, नीचे गर्म, ऊपर ठंडा, उसके हिप्स जलने लगे। तो बड़े परेशान वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा था। इतने में क्या हुआ, दादी जी आ गई। दादी जी पहुँच गई और दादी जी ने टोटो को उस पानी से, उस टब से बाहर निकाल लिया। एक दिन दादी ने पुलाव बनाए और उसे डाइनिंग टेबल पे रख दिया और वो किसी काम से बाहर चली गई। फिर क्या होता है कि टोटो इतने में पहुँच जाता और वो पुलाव को उठा के खाने लगता है। दादी जब उसको पुलाव खाता वो देख के चिल्लाती हैं, ओ, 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 खूब तेज चिल्लाने लगती हैं, गुस्सा करती हैं। तो तो वहाँ पे एक प्लेट रखी होती है, उस प्लेट को उठा के सीधे वो दादी की तरफ फेंक देता है। दादी गुस्सा हो जाती हैं और भागती हैं उसको पकड़ने के लिए, तेज़ी से दौड़ती हुई जाती हैं पक कि उसको पकड़े, और वो भी छलांग मार के भागने लगता है। वो भी छलांग मार के दौड़ पड़ता है और पास में पड़ा हुआ पास में एक गिलास जो था उसे उठाया और पानी से भरा गिलास दादी के ऊपर, ग्रैंड माँ के ऊपर फेंक दिया। उसके बाद उसके बाद वो वहाँ से तेज़ी से फिर भागा, जो खिड़की बनी थी उसमें से छलांग मार के वो बाहर की तरफ भाग जाता है और अपनी वो प्लेट जो है उसको लेके साथ में जो जो पुलाव की जो प्लेट थी उसको लेके वो उस खिड़की से पा, पार चला जाता है और बाहर जो एक पेड़ था उस पर चढ़ जाता है और मज़े से बैठ के बचे हुए पुलाव को खाता है। और खाते खाते अचानक पुलाव जो है वो पूरा पुलाव ख़त्म हो जाता है, पूरा पुलाव वो खा लेता, ख़त्म हो जाता है। तो उसको आ जाता है गुस्सा, उसे बहुत तेज़ गुस्सा आ जाता है और वो उस प्लेट को जो है नीचे गिरा देता है और उस प्लेट के जो है कई सारे टुकड़े हो जाते हैं। ये प्लेट उसने नीचे गिरा दी और बहुत सारे टुकड़े उसके हो जाते हैं। ये देख के ग्रैंड माँ को बहुत तेज़ गुस्सा आया। वो उनकी बहुत प्यारी प्लेट थी, उसके टुकड़े टुकड़े देख के उन्हें बहुत तेज़ गुस्सा आया और वो दादाजी पे भी नाराज़ हुई। फिर दादाजी जो है उस टोटो को लेकर, बस बदमाश टोटो को लेकर उस तांगे वाले के पास आ गए।
और उन्होंने जो है इस टोटो को दो रुपए में इसको बेच दिया। दो में नहीं बेचा, नहीं नहीं, दो का तो नुकसान सहा इन्होंने, टू रुपीज़ का तो इनको लॉस हो गया। इन्होंने जो है थ्री रुपीज़ में जो है उसको सेल कर दिया, उसको वापस दे दिया। थ्री रुपीज़ में इसको टोटो को जो है तांगे वाले को वापस कर दिया। सो पहले इन्होंने फाइव रुपीज़ में लिया था, फिर उसका तीन रुपीज़, तीन रुपये में इनको देना पड़ा। तो कितने सारा उनको नुकसान हो गया, कितने का चूना लग गया। पर वो अब संतुष्ट थे कि इस शैतान टोटो से उनको झंझट जो दे रहा था, जो परेशान कर रहा था, उससे उनको छुटकारा मिल गया। अब वो तीनों ही बहुत खुश थे, ग्रैंड माँ और जो हमारे रस्किन बॉन्ड और दादाजी, ये तीनों ही बहुत खुश थे, क्योंकि वो इतने रिच नहीं थे कि इस टोटो की जो है, ये जाते हुए टोटो टोटो जाएगा इसमें, इस टोटो की जो बदमाशी सहन कर पाए, क्योंकि टोटो जो है कभी वॉलपेपर फाड़ देता था, तो कभी कपड़े फाड़ देता था, कभी कर्टन को फाड़ देता था, कभी पेपर्स फाड़ देता था। तो इसने बहुत नुकसान किया, कभी बर्तन तोड़ देता था, कभी चीज़ों को फैला देता था। तो इस तरह से वो बहुत नुकसान कर रहा था। तो दादाजी ने कुछ पैसों का नुकसान सहा और टोटो को वापस भेज दिया। चलो दोस्तों, अब टोटो के शैतानी से हमें छुटकारा मिला। अब हम अगले अध्याय की तरफ चलते हैं।